असलाम लेकुम वेलकुम बेक टू माई यूट्यूब चैनल एसिंग सी एसेस एंड पेमेस और इस वीडियो में हम एक छोटी सी सीरीज का आवास करने जा रहें जिसमें हम वोकैबलरी का यह एक टास्क है जिसमें हम डेली की फाइव वोकैब्स किया करेंगे ठीक है एक शौट शाटास्क है पांच वोकैब्वर्ड होंगे यह जी आरे की वोकैब्स लिस्ट से जो है वो लियेगे वोकैब्स हैं यानि कि वह वाले वोकैब्स चुके आपको आपकी एक्जैम के लिए CSS, PMS, किसे भी कॉमपैटिटिव एक्जैम के लिए या आपकी जो उसे rich बनाने के लिए एक बहुत helpful source से वहां से लिए गए तो हम जो है अपने साथ रहीगा इस सीरीज में तो हम यहां से इस सीरीज का आगास करते हैं सबसे पहले है अबेट किसे कहते हैं किसी चीज की intensity को कम करना को लेसन करना को इसके synonyms हैं इसके synonyms में ease आ जाता है lesson, subside, fade, decline यह इसके synonyms हैं सब का मतलब जो है वो किसी की intensity को शिदत को कम करना है antonymist का क्या होगा, मुतजाद क्या होगा, intensify ठीक है, बढ़ा देना किस चीज को for example, we will have to wait for the storm to abate कि हमें तोफान के कम होने का इंतजार करना पड़ेगा इसी तरह the fighting in the area shows no sign of abating के area में जो fight हो रही है, वहाँ पे कोई sign नहीं है उसके कम होने का aberrant किसे कहते हैं, aberrant कहते हैं गुमराही को कि कोई यानि कि आपका जो norm है, आपका जो सीधा path है, वहाँ से deviate करने को वहाँ से मुड़ जाने को, वहाँ से गुमरा हो जाने को हम aberrant कहते हैं इसके pseudonyms क्या है, abnormal है, atypical है, divergent है और deviating है, एंटोनी में इसके normal आ जाते है और typical आ जाते है for example, deviant behavior is one of the features of certain types of mental illness, चीक है तो आप evident behavior यहाँ पर कर लें, deviant की जगा पर, तो यह जो है evident कहते हैं हम गुमराही को abger, abger कहते है to renounce, या कोई चीज reject कर देना को, कोई चीज जो है वो तरक कर देना को कोई चीज जो है वो छोड़ देना को हम क्या कहते है, abger कहते हैं, तो इसके synonyms में renounce आ जाते है, reject, reckon or to avoid आ जाते है, एंटोनी में इसके embrace आ जाते है और adopt आ जाते है, for example, in order to marry the peasant, he loved the princess, he loved, the prince made the decision to abger his title, के उस peasant से शादी के नहीं के लिए prince को अपना title जो है वो छोड़ना पड़ा, abrogate कहते हैं, कोई authority अगर किसी चीज को, किसी हुकम को मनसूख कर दे, यानि उसे abolish कर दे, उसे annul कर दे, उसे खतम कर दे, कोई authority, तो उसे हम कहते हैं abrogate, इसके synonyms में abolish आ जाते हैं, annul आ जाते हैं, put down आ जाते हैं, antonym में introduce आ जाते हैं, for example, in 1975, Moscow decided to abrogate this agreement के, उनी सो पिजटर में Moscow ने इस agreement को abrogate करना करने का फैसला किया, फिर abscission कहते हैं, the act of cutting or removal को, यानि कोई चीज काटने को हम abscission कहते हैं, synonym में cut down or removing आ जाते हैं, antonym में link आ जाते हैं, for example, abscission of leaves occur during autumn, before winter sets in, के winter के आनिस पहले, autumn के दौरान, पते जो हैं, वो cut जाते हैं, या जड़ जाते, तो यह जो थे, यह हमारा आज का first task था, जिसमें हमने five जो है, वो vocab words कि, उमीद है कि आपको इन पांचो vocab words की समझ आगी होगी, कोशिश करें कि आप जो है, इन vocab words को अपनी daily write-ups में इस्तेमाल करें, ताकि यह जो vocabs हैं, यह आपकी अच्छे से आपको याद हो जाएं, मजीद आप जो है, आप एक-एक sentence जो है, in vocab related comment box में भी बना सकते हैं, I will evaluate कि आइदर आपने वो ठीक बनाएं, या उनमें कोई grammatical, कोई structural या किसी किसम का कोई जो है, वो issue है, तो अगली वीडियो में हम मजीद 5 words, vocab, उनके synonym, उनके antonym और सीखेंगे, उनका इस्तमाल सीखेंगे, आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो इस सीरीज में शामिल होने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, शुक्रिया, अल्हाफिस,